आज मैं पीजा सॉस की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं जो बिलकुल बाहर जैसी बनेगी और जटपट बनकर रेडी हो जाएगी तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं यहां पर सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने दो टेबल स्पून ओयल डाला है और तेल को जो है अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे गर्म होने के बाद मैं एर्ट classified डालंगे साफिस मैंने बारते कर लिया है यहां पर मैंने ने ट्माटा ठीके मॽं ट्माटर को यहां पर मैंने ए चछे तरीके से बनाली दूंगल कर नहीं कर दो और श fiance मिक्स लिया है एक द फिर इसमें मैंने स्वाद नुसार नमक डाल दिया है और इसे अच्छे तरीके से चला लेंगे यह टमाटर को इसके पानी सूखने तक हमेसे पकाना है फिर इसमें मैं एक टेबल स्पून कास्मेरी लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगे और अगर आपको ज़्यादा तीखा करना है तो आप इसमें हाफ टेबल स्पून तीखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं मैं यहाँ बाद में इसमें चेली फ्लेक्स डालूँगे इसलिए मैं इसमें ज़्यादा तीखा नहीं डाल रही हूँ इसे अच्छे तरीके से पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर देखें यहाँ पर आल्मोस्ट हमारा जो टोमाटर का पानी है वह सूख चुका है और इसे थोड़े देर अभी और पकाना है तो इसे अच्छे से चला लेंगे अब मैं इसमें दो टेबल स्पून टोमेटो केचप तो हमारा आल्मोस्ट रेडी हो चुका है अब मैं इसमें विनेगर डालूंगे और इसे अच्छे से चला लोंगे अल्मोस्ट हमारा जो पानी है वह टमाटर वाला वह पूरी तरीके से सूख चुका है तब इसे बस एक से दो मिनट पकाना है उसे ज्यादा नहीं और अब मै इसमें लासली चिली फिलेक्स डाल दूंगे और इसे अच्छे से मिला लोंगे और अब इसे एक से दो मिनट तक पकाना है उससे ज्यादा नहीं एक मिनट के बाद जब यह पाने पूरी तरीके से सूख जाएगा इसका तो मैं गैस को आफ कर दूंगे और यह जटपर बनकर रेडी हो चुकी है पीजाजाओस की रेसेपी और बहुत ही आसान तरीके से यह बन जाती है तुरंत आपको बाहर से लाने की बिल्कुल भी ज़रोत नहीं है तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजेग है उसे भी प्रेस कर दीजेगा मिलते हम अपनी नेक्स वीडियो में तब तक लिए